Hello friends, welcome to Centre Study. मौलाना आजाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी की बीएड मैथमेटिक्स की Second list आ गई है और इसमें हम जानेंगे कि आपको क्या-क्या डॉक्यूमेंट अपलोड करने होंगे और किन-किन स्टूडेंट का सिलेक्शन हुआ है, यानी कि जो जो स्टूडेंट Second list में सेलेक्ट हुए हैं उनकी लिस्ट भी हम जानेंगे। तो सबसे पहले हम जान लेते हैं कि एडमिशन का जो प्रोसीजर है यहाँ पर नजर आ रहा है, the candidate will have to upload the following certificate from 10 A M, यानी कि आज से, आज 18 अगस्त है और 18 अगस्त 2023 से आपको 28 अगस्त 2023 तक सारे डॉक्यूमेंट आपको अपलोड कर दे, कर देने होंगे। और इसमें आपका जो लिंक है वो यहाँ पर गिवन है, जिसका लिंक हम आपको वीडियो में डिस्क्रिप्शन में दे देंगे। क्या-क्या डॉक्यूमेंट आपको लेकर जाने होंगे, सबसे पहले आपको क्या-क्या अपलोड करने होंगे, नीचे जो आपको डॉक्यूमेंट मैं बता रहा हूँ ये अपलोड करने होंगे। स्टार वाले वो हैं जो आपको अपलोड करने ही करने हैं। Proof of Urdu as a language subject medium at ten twelfth graduation और इक्विवेलेंट फ्रॉम मदरसा बोर्ड, यानी कि आपको उर्दू का, उर्दू का एज अ उर्दू सब्जेक्ट दिखाना है, या तो आपका टेंथ क्लास में होना चाहिए, ट्वेल्थ में या ग्रेजुएशन के अंदर, या इक्विवेलेंट मदरसा बोर्ड के अंदर होना चाहिए। फिर आपको marksheet of tenth SSC या इक्विवेलेंट बोर्ड, यानी कि आपको टेंथ क्लास की मार्कशीट वहां पर अपलोड करनी है या उसके इक्विवेलेंट कोई मार्कशीट है तो वो अपलोड करनी है। फिर आपको ट्वेल्थ क्लास की मार्कशीट भी अपलोड करनी है। बेहतर है कि आप मार्कशीट अपलोड कर दें, हालांकि स्टार मार्क नहीं है लेकिन आपको मार्कशीट अपलोड कर देनी चाहिए। और marksheet of qualifying examination graduation, जो आपकी ग्रेजुएशन की जो मार्कशीट है वो भी आपको अपलोड दोस्तों वहां पे करनी होगी। ट्रांसफर सर्टिफिकेट आपको टीसी जिसको हम कहते हैं, वो भी जहां से आपने लास्ट इंस्टीट्यूट से, जहां से भी आपने लास्ट से ग्रेजुएशन किया है वो भी आपको टीसी वहां पर अपलोड करना होगा। माइग्रेशन सर्टिफिकेट भी आता है, माइग्रेशन सर्टिफिकेट भी अपलोड करना होगा। और जिस कैटेगरी में आपको एडमिशन मिल रहा है वो कैटेगरी आपको 110% वहां पे अपलोड करनी होगी, अदरवाइज आपका एडमिशन वहां पे रिजेक्ट कर दिया जाएगा। तो यहाँ पे लिखा हुआ है वैलिड सर्टिफिकेट या तो S C, S T, O B C, E W S, जो कि एक प्रिस्क्राइब फॉर्मा है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का, उसके द्वारा। उसके बाद यहाँ पर एक और चीज़ मेंशन है कि अगर आपका एडमिशन हो रहा है किसी स्पेशल कैटेगरी से, लाइक कश्मीरी माइग्रेंट से, पीडब्ल्यू से या चिल्ड्रन ऑफ आर्म फोर्स या एनसीसी से या एनएसएस से, तो उसका सर्टिफिकेट भी आपको वहां पे कंपलसरी देना होगा। और लास्ट में आपको एक बोनाफाइड या करेक्टर सर्टिफिकेट वहां पे शो करना पड़ेगा, जो कि आपको अपने लास्ट कॉलेज से या लास्ट इंस्टीट्यूट से आपको मिल जाएगा। और दोस्तों अगर आपका नंबर 2 पॉइंट पर है कि अगर आपका फ़ोन नंबर आपने ऐसा डाल दिया था जो कि वैलिड नहीं है, तो आप अपना फ़ोन नंबर और मेल को भी चेंज कर सकते हैं। नंबर 3 पॉइंट पर है, the certificate verification will take up the concern department. The candidate are required to be alert, available to respond for any clarification sought by the department. Verification from 10 A M to 5:30 PM on 29 August, यानी कि आपको 29 अगस्त सुबह 10 बजे से शाम के 5:30 बजे तक पूरा अलर्ट रहना है। जो जहां पर भी आपका एडमिशन हो रहा है, हो सकता है आपके डॉक्यूमेंट में कहीं एरर आ जाए, वो आपसे कंसर्न करेगा, यानी कि आपको मेल भेजेगा या आपको कॉल करेगा। और in case of non mandatory certificate time would be given submission till thirtieth September. ऐसा कोई सर्टिफिकेट जो आपने सबमिट नहीं किया है वो 30 सितंबर तक आप सबमिट कर सकते हैं, अदरवाइज आपका एडमिशन कैंसिल कर दिया जाएगा। और अगर आपके एडमिशन में कोई दिक्कत आती है तो एसएमएस या ईमेल के थ्रू आपको बताया जाएगा, और अगर आपका क्लियर हो जाता है तो आपको फिर फी पेमेंट के लिए आपको लिंक जनरेट कर दिया जाएगा। और last date of fee payment होगी आपकी 30 अगस्त, जो कि आपकी फीस जो कि आपकी ऑनलाइन ही आ जाएगी, वहाँ से आप फी पेमेंट कर सकते हैं। तो ये थी आपकी डिटेल जो कि मैंने आपको डिटेल में बता दी है। अगर आपको फिर भी कोई डाउट आता है तो हमसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। और यहाँ पर एक चीज़ मेंशन है कि जो आपका मौलाना आज़ाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी का टेलीग्राम चैनल है, वो ये आपका ये लिंक भी हम वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे, तो वहाँ से आप देख सकते हैं। अब यहाँ पर जान लेते हैं दोस्तों किन किन स्टूडेंट का बीएड मैथमेटिक्स में Second list में नाम आया है। तो सबसे पहले आप लिस्ट देख पा रहे हैं, एप्लीकेशन नंबर, फिर हॉल टिकट नंबर, फिर नेम, फिर जेंडर आ रहा है, फिर रैंक आ रही है, फिर कैटेगरी, फिर अलॉटेड कैटेगरी, यानी कि कैटेगरी वो है जिस कैटेगरी में आपने एडमिशन लेना चाहते थे, और अलॉटेड कैटेगरी वो है जिसमें आपको एडमिशन मिला है। तो अगर आपकी कैटेगरी ओबीसी थी और आपको जनरल में एडमिशन मिला है तो भी आप ओबीसी का सर्टिफिकेट ज़रूर लगाएं दोस्तों वहाँ पर। और अलॉटेड कैंपस वो है जहाँ पर आप, आपको एडमिशन मिल गया है, तो आप वहाँ से, यहाँ से आप स्टूडेंट का और बाकी डिटेल चेक कर पा रहे हैं। कैटेगरी, अलॉटेड कैटेगरी और अलॉटेड कैंपस भी आपको नज़र आ रहा है। तो आप, मैं धीरे धीरे स्क्रॉल कर देता हूँ, आप ये स्क्रीनशॉट ले सकते हैं या वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमारा टेलीग्राम का लिंक है, वहाँ से डाउनलोड हमारे टेलीग्राम पर जोड़कर इस इसका पीडीएफ वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों अगर आप मानू बीएड की तैयारी करना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी ज़रूर दबा दें ताकि वीडियो, ताकि आपकी प्रिपरेशन आप कर सकें। और आने वाली लिस्ट के लिए आप हमारे चैनल के साथ लगातार जुड़े रहें, वीडियो को लाइक ज़रूर करें और जाने से पहले हमारे इस एफर्ट को ज़रूर शेयर करें। बहुत बहुत शुक्रिया आपका।